साहब जी का भजन है, तो पहले सुनिए फिर अर्थ समझिएगा। आया है सो जाएगा, साहब जी कह रहे हैं आया है सो जाएगा, राजा रंक फकीर, एक सिंहासन चढ़ चला एक बंधा जंजीर। तो ये चुनाव करना पड़ता है कि सिंहासन चढ़ के जाना है कि जंजीर से बांध कर जाना पड़ता है, ये चुनाव करना पड़ता है। तो सुनिए क्या कह रहे हैं साहब जी। मुसाफिर जाना पड़ेगा, मुसाफिर चलना पड़ेगा, मुसाफिर जाना पड़ेगा, मुसाफिर चलना पड़ेगा, काया कुटी खाली करना पड़ेगा, काया कुटी खाली करना पड़ेगा, मुसाफिर जाना पड़ेगा, मुसाफिर चलना पड़ेगा, मुसाफिर जाना पड़ेगा, मुसाफिर चलना पड़ेगा। किराया को घर को क्या तू संवारे, किराया के घर को क्या तू संवारे, किराया के घर के मालिक तुझको निकाले, किराया के घर के मालिक तुझको निकाले। भाड़े का किराया तुझको, भाड़े का किराया तुझको भरना पड़ेगा, मुसाफिर जाना पड़ेगा, मुसाफिर चलना पड़ेगा, मुसाफिर जाना पड़ेगा, मुसाफिर चलना पड़ेगा। काया कुटी खाली करना पड़ेगा, काया कुटी खाली करना पड़ेगा, मुसाफिर जाना पड़ेगा, मुसाफिर चलना पड़ेगा, मुसाफिर जाना पड़ेगा, मुसाफिर चलना पड़ेगा। आएगा नोटिस जमानत न होगी, आएगा नोटिस जमानत न होगी, पल्ले तुम्हारे अमानत न होगी, पल्ले तुम्हारे अमानत न होगी। हो करके खेत तुमको हो, हो करके खेत तुमको जाना पड़ेगा, मुसाफिर जाना पड़ेगा, मुसाफिर चलना पड़ेगा, मुसाफिर जाना पड़ेगा, मुसाफिर चलना पड़ेगा।
काया कुटी खाली करना पड़ेगा, काया कुटी खाली करना पड़ेगा, मुसाफिर जाना पड़ेगा, मुसाफिर जाना पड़ेगा, मुसाफिर जाना पड़ेगा, मुसाफिर जाना पड़ेगा। यमराज के यमराज के अदालत में जाओगे, यमराज के अदालत में जाओगे, पूछेगा हकीकत जवाब क्या दोगे, पूछेगा हकीकत जवाब क्या दोगे, लज्जा से सर को हो, लज्जा से सर को झुकाना पड़ेगा, मुसाफिर जाना पड़ेगा, मुसाफिर चलना पड़ेगा, मुसाफिर जाना पड़ेगा, मुसाफिर चलना पड़ेगा, काया कुटी खाली करना पड़ेगा, काया कुटी खाली करना पड़ेगा, मुसाफिर जाना पड़ेगा, मुसाफिर जाना पड़ेगा, मुसाफिर जाना पड़ेगा, मुसाफिर जाना पड़ेगा। साहब जी कह रहे हैं, मेरी न मानोगे यमराज मनाएगा, मेरी न मानोगे यमराज मनाएगा, तेरे करनी का फल यहीं भोगाएगा, तेरी कर्मों का फल यहीं भोगाएगा, आ पाप के अग्नि में हो, पाप के अग्नि में जलना पड़ेगा, मुसाफिर चलना पड़ेगा, मुसाफिर चलना पड़ेगा, मुसाफिर जाना पड़ेगा, मुसाफिर चलना पड़ेगा, काया कुटी खाली करना पड़ेगा, काया कुटी खाली करना पड़ेगा, मुसाफिर जाना पड़ेगा, मुसाफिर चलना पड़ेगा, मुसाफिर जाना पड़ेगा, मुसाफिर चलना करे पड़ेगा। कौन है कबीर तू रोता फिरेगा, कौन है कबीर तू रोता फिरेगा, लाख चौरासी में खाएगा तू गोता, लाख चौरासी में तू खाएगा गोता, फिर फिर जन्म तुझे हो, फिर फिर जन्म तुझे धरना पड़ेगा मुसाफिर जाना पड़ेगा मुसाफिर चलना पड़ेगा मुसाफिर जाना पड़ेगा मुसाफिर चलना पड़ेगा काया कुटी खाली करना पड़ेगा काया कुटी खाली करना पड़ेगा मुसाफिर जाना पड़ेगा मुसाफिर जाना पड़ेगा मुसाफिर जाना पड़ेगा मुसाफिर चलना पड़ेगा। साहब जी कह रहे हैं कि मुसाफिर चलना पड़ेगा, मुसाफिर जाना पड़ेगा। अब समझते हैं कि ये मुसाफिर कौन है। मुसाफिर का अर्थ होता है कि निरंतर चलते रहना, निरंतर चलते रहना, कहीं से आया है और कहीं जाना है। जब तक उसकी मंजिल मंजिल न मिल जाए तब तक वो निरंतर निरंतर चलता रहता है। यही हमारा जीवन है। तो ये निरंतर चल रहा है, कैसे चल रहा है? अब वो चलते चलते कहीं रात हो जाए, इंसान थक हार कर कहीं विश्राम में लग जाए, ये दूसरी बात है। लेकिन ये तो समय तो चल रहा है, समय तो नहीं रुक रहा है। जैसे एक और भजन है कि उम्र देखो पल पल घटी जा रही है, निकट मौत छड़ छड़ चली आ रही है। तो ये तो चला चल रहा है, निरंतर चल रहा है समय, तो हमारी उम्र तो घटी रही है। तो साहब जी कह रहे हैं कि मुसाफिर चलना पड़ेगा, मुसाफिर जाना पड़ेगा। फिर कह रहे हैं कि काया के किराए के घर को तू क्या संवारे, किराए के मालिक तुझे घर से निकाले। ये किराए का घर है, इसी को तो हम संवारते हैं, इसी को सजाते हैं, इसी का महत्व रखते हैं, पर हम समझ नहीं पाते हैं कि ये किराए का है। हम तो समझते हैं कि ये मैं हूँ, ये मैं नहीं, ये जो मैं बोल रहा है यही अहंकार है। अहंकार हटते ही दिख जाता है कि ये किराए का मकान है। न जन्म अपने हाथ में है, न मृत्यु अपने हाथ में है, न जीवन अपने हाथ में है, तो कैसा हमारा किराए का मकान है। साहब जी ऐसा कह रहे हैं, क्या तू संवारे, किराए का मालिक तुझे घर से निकाले, किराए का कीमत तुझे चुकाना पड़ेगा, मुसाफिर जाना पड़ेगा, मुसाफिर चलना पड़ेगा। ये बार बार याद दिला रहे हैं कि जाना पड़ेगा, जाना है, जाना है, चलना है, यहाँ रुकना नहीं है, यहाँ हमें ठहरना नहीं है।
तो इसमें क्यों फंसे हो, इसमें क्यों फंसे हो, इसका कीमत तुम्हें चुकाना पड़ेगा। फिर कह रहे हैं कि आएगा नोटिस जमानत न होगी, पल्ले तुम्हारे, पल्ले तुम्हारे पल्ले तुम्हारे अमानत न होगी, पल्ले तुम्हारे अमानत न होगी, तुम्हारे पास कुछ नहीं बचेगा। जब पूरा जीवन जीकर जाओगे तो उसमें कोई बचा नहीं सकता, जो किए हो उसको भरना पड़ेगा। और उस समय पता चलेगा कि तुम्हारे पास कुछ भी नहीं है, खाली हाथ आए थे, खाली हाथ जाना है, कुछ भी तो नहीं है। पर इसके लिए बहुत समय गंवाना पड़ता है। तो साहब जी चेता रहे हैं, समझा रहे हैं हमें कि हम सुधर जाएं, हम समझ जाएं, क्योंकि ये जो जल रहा है, ये आग में जल रहा है, इसे बाहर निकालने की चेष्टा कर रहे हैं साहब जी। वही जगा रहे हैं कि निकलो यहाँ से, इसमें से निकलो, यही तो दुख का कारण है, यही बने रह जाओगे, शरीर ही बने रह जाओगे, यही दुख का कारण है, इसमें से निकलो, इसे भाड़े का मकान समझो। आएगा नोटिस जमानत न होगी, तेरे पल्ले अमानत न होगी, खेत बनकर तुम्हें जाना पड़ेगा, जाना पड़ेगा। बार बार यही दिल याद दिला रहे हैं कि जाना पड़ेगा, चलना पड़ेगा। फिर कह रहे हैं कि यमराज के अदालत जाओगे, अब पूछेंगे हकीकत, तो जवाब क्या दोगे, क्या जवाब दोगे। जब हम आते हैं वहाँ से तो हम तो वादा करते हैं कि हम हरि को भजेंगे, पर यहाँ आकर भूल जाते हैं, हमें नहीं समझ में आता है कि क्या करना है, हम तो माया के जाल में फंस जाते हैं। तो जवाब क्या दोगे, लज्जा से सर को झुकाना पड़ेगा, मुसाफिर जाना पड़ेगा, काया कुटी खाली करना ही पड़ेगा। ये बार बार याद दिला रहे हैं। फिर साहब जी कह रहे हैं कि हमारी न मानो यमराज मनाएगा, जब तुम हमारी नहीं सुनोगे तो जबरदस्ती सुनाएगा। कैसे? तुम जो किए हो वो भोगाएगा, जो तुम कर्म किए हो उसको भोगाएगा।
पापों के अग्नि में जलना पड़ेगा। अहंकार को लिए लिए हम जो भी कर्म करते हैं वही पाप है। ये हमें तब पता चलता चलता है जब हमारी शक्ति क्षीण हो जाती है, जब हमारे शरीर में ताकत नहीं रहता है, तब पता चलती है। तो हम कर भी क्या सकते हैं। जैसे कि एक दोहा है कि दुख में सुमिरन सब करे, सुख में करे न कोई, जो सुख में सुमिरन करे तो दुख काहे के होई। जब सारा हम गंवा ही देंगे तो कुछ बचेगा ही नहीं, तो कैसे हम भक्ति कर पाएंगे। कहा गया है बिना शक्ति के भक्ति नहीं। जब शक्ति ही नहीं रहेगा तो भक्ति कैसे होगी। तो वही कह रहे हैं कि पाप के अग्नि में तुम्हें जलना पड़ेगा। जब पता चलेगा तो बहुत दर्द होगा, बहुत दुख होगा, बहुत दुख होगा, और उसका जिम्मेदार हम हैं। कैसे हम हैं? हमने चुना है कि हमें यहीं रहना है, हमें साहब के पास नहीं जाना है, ये हमने चुना है। क्योंकि अहंकार को हम मान लेते हैं कि यही अपना है, ये शरीर ही अपना है, ये हम चुन लेते हैं। अगर हम चुनते नहीं तो शायद संभावना है कि साहब को पा जाते, लेकिन हम चुनते ही नहीं हैं। क्योंकि जो चुनते हैं वही विचार बनता है, वही कर्म बन जाता है और उसको हम पा लेते हैं। चुनो तो सही, चुन कर देखो तो सही। जिनने भी चुना है उसने पाया है, तो हम क्यों नहीं पालेंगे। मीरा ने चुना तो पा लिया, कबीर जी ने सुना चुना तो पा लिया। ऐसे ऐसे सुकरात जी हैं, विवेकानंद जी हैं, ऐसे कुछ मुट्ठी भर लोग हैं जिन्होंने चुना है, पाया है, तो हम क्यों नहीं। ये हमारा अधिकार है, यही धर्म है। एक दोहा है कि जाति हमारी आत्मा, मुक ब्रह्म हमारा ग्रोथ गोत्र, सत्य हमारा बाप है, मुक्ति हमारा धर्म। यही एक धर्म है, यही सनातन धर्म है। तो यही साहब जी समझा रहे हैं। फिर कह रहे हैं कि कहें कबीर तू रोता फिरेगा, लाख चौरासी में खाएगा तू गोता, अब फिर फिर जन्म तुझे धरना पड़ेगा, मुसाफिर जाना पड़ेगा, मुसाफिर चलना पड़ेगा। अगर यहाँ नहीं मानते हो तो तुम्हें चौरासी योनि पार करना पड़ेगा, क्योंकि चौरासी योनि के बाद मनुष्य का जन्म मिलता है, ये बार बार नहीं मिलता है। और चौरासी योनि में जो तुम रोओगे, जो तुम तड़पोगे, जो तुम भटकोगे, ये हमारे साहब देख रहे हैं। इसीलिए तो कहते हैं कि मैं कहता आँखन की देखी, तू कहता कागद की लेखी।
इसीलिए कहते हैं उन्हें दिखाई दे रहा है। तो यही समझा रहे हैं हमें हमारे साहब जी। तो सुनते रहिए, समझते रहिए, क्योंकि प्रकृति रोज़ कचरा फैलाती है। तो रोज़ जैसे हम सफाई करते हैं, झाड़ू पोछा करते हैं, वैसे ही मन भी रोज़ गंदा हो जाता है। तो रोज़ सुनते रहिए, रोज़ सफाई करते रहिए, तभी हम कहीं पहुंच पाएंगे, तभी हम निज स्वरूप का दर्शन कर पाएंगे। नहीं तो ऐसे तो कीड़े मकोड़ों का ज़िंदगी जी रहे हैं, पशुओं का ज़िंदगी जी रहे हैं, जबकि प्रभु ने तो हमें यहाँ का राजा बनाकर भेजा है। जैसे कि इस जगत पर, जगत में, इस धरती पर सिर्फ इंसान कमाता है, सब जीव खाता है, कोई जीव भूखा नहीं मरता, इंसान का कभी पेट नहीं भरता। तो सुनते रहिएगा।